बूर्णिंग फ्रेंड्स वेलकम दू देस्टैनों हेल्टी पी आज की डिक्टेशन नंबर है 49 और 50 गती सीमा 100 वर्ड पर मिनिट सभापती महोदै जिस भावना से मैंने यह बिल पेश किया है उसके महत्व को सरकारी और विरोधी पक्ष दोनों ने एक मत से अनुभाव किया है कि देश में बेकारी की समस्या एक भयंकर रूप धारण कर रही है और इसके कारण हमारे देश का विकास चाहे वै सामाजिक हो आर्थिक हो या सांस्क्रतिक हो रुका हुआ है पिछले 55 वर्सों से इसी परिस्थिती का निर्मार होते हुए हम देख रहे हैं मंत्री महोदय ने यहां पर अभी कहा कि राश्ट्रपती इस काम को नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह उनके अधिकार के बाहर है आप जब भी यह देखते हैं कि किसी राज्य में वहां की विवस्ता वहां का विकास ठीक नहीं हो रहा है तो उस राज्य में राश्ट्रपती का सासन लागू कर देते हैं जब किसी राज्य में अराजकता फैल रही हो विकास का काम समाप्त हो गया हो और वहां के नेता जिम्मेदारी से काम ना करते हो तो वहां पर राज्यपाल का सासन लागू कर दिया जाता है ऐसे अनेक उधारन हमारे देश में मौजूद है इसी प्रकार हमारे राश्ट्रपती सबसे उंचे अधिकारी है और अगर देश में इस तरह की इस्तिती काफी समय तक चलती रही तो राश्ट्रपती को आपात काली इस्तिती में इस देश की सुरक्षा के लिए देश की रगती के लिए सारी जिम्मेदारी अपने हाथ में ले लेने का अधिकार है हमारे भाईयों ने बहुत से उधारण दिये कि राज्यों में संयुक्त सरकारे नहीं चली लेकिन उसके पीछे राजनेतिक मामले थे अगर कोई राजनीतिक पार्टी जिम्मेदारी से काम नहीं करती तो सम्विधान में यह स्पस्ट है कि उस राज्य की सारी जिम्मेदारी रास्ट्रपती की है मैं आपको एक उधारण देना चाहता हूँ सम्विधान में आदिवासी हरी जनों की उन्नती के लिए प्रण किया गया था कि दस वर्स में उनकी समाजिक तथा आर्थिक इस्थिती को सुधार देंगे लेकिन यह सरकार उसमें भी असफल रही इस समय को चार बार दस दस साल के लिए बढ़ाया जा चुका है लेकिन फिर भी उनकी आर्थिक और समाजिक उन्नती नहीं हो रही है इसमें यह सरकार बिलुकुल आसफल रही है पिछले सत्र में इस विसे पर सरकार के विरुद आविस्वास का प्रस्ताव भी आया था इसलिए मेरा कहना है कि भारत में इस समय जो बेकारी की समस्या है वे इस धंग की समस्या है जिसके रहते सारे देश को उन्नत बनाने की विवस्था हम सोच रहे है सभापती महोदे वह केवल एक स्वपन ही रह जाएगा ऐसी इस्थिती में मैं अनुभव करता हूँ कि आपात काल की घोशना की जाए और इस देश के जो मुद्धिमान लोग हैं उनको लेकर एक सार्व दली सरकार स्थापित की जाए हम यह अनुभव करते हैं कि जिस तरह का सासन इस समय चल रहा है उससे देश की कोई भी समस्या हल होने वाली नहीं है बलकि इस सरकार की गलतियों से समस्याएं बढ़ती जा रही है रास्ट्र की आंतिरिक सुरक्षा के विशय में जो बिल मंत्री महोदय ने प्रस्तुत किया है उस पर अब तक जितने भी भाशर हुए हैं उनको मैंने बड़े ध्यान से सुना है मानिनी सदस्यों ने व्यक्तिगर्थ स्वतंत्रता की लपेट में बहुत सारी बाते कही हैं और हमारे दल की ओर इशारा करते हुए कहा की हम भी इसके औचित्य के संबंध में फिर से विचार करे मैं जहां तक समझ पाया हूँ हमारे ग्रह मंत्री जी को इस बिल को प्रस्तुत करने में कोई सुख नहीं हुआ बलकि वर्तमान परिस्थितियों को द्रस्टी में रखते हुए उनको दुख हो रहा है आज जब हम नागरिक सुरक्षा व्यक्तिगत सुरक्षा और स्वतंत्रता की बात करते हैं तो सबसे पहले उसमें व्यक्तिगत सुरक्षा की बात आती है प्रतेक नागरिक इस रास्ट की अपनी सत्ता में रहकर सुरक्षित रहना चाहता है हमने इस बात की सुरक्षा अपने सम्विधान में दी है और हम यह आसा करते हैं कि राजनीतिक दलों में आपसी मतवेद होते हुए भी राजनीतिक मतवेद का आदर होना चाहिए मतवेद होते हुए भी सांती और सुरक्षा बनी रहनी चाहिए माननी सदस्य पूछते हैं कि ऐसी कौन सी आसाधारण परिस्तिती आ गई थी जिसके कारण आपको नजरबंदी बिल लाना पड़ा मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि क्या ही अच्छा होता यदि नहरू जी की उस बात को जो उन्होंने लोकतंत्र के संबंध में बहुत वर्स पहले कही थी आज भी इस मरण रखते उन्होंने एक बार कहा था कि लोकतंत्र के संचालन और दायत्व निर्वाह में अगर किसी प्रधान मंत्री को बार बार पीछे मुण कर देखना पड़े की कोई छुरा तो नहीं भोक रहा है यह कोई अच्छी बात नहीं है यदि ऐसी परिस्तिती देश में पैदा हो जाए सामप्रदाईक द्रस्टी से देश के विभिन्य स्थानों पर सामप्रदाईक दंगे हो रहे हो उनका सामना करते हुए यदि हम जनता को सुरक्षा दे सके तो फिर किसी बिल की आवश्यक्ता नहीं है कि दो प्रस्टी से अवश्यक्ता नहीं है